जैसा कि अक्सर कहा जाता है कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का समय कभी एक जैसा नहीं रहता, फिर चाहे वो दक्षिण भारत पर राज करने वाला काकतीय राजवंश से जुड़ा कोई भी राजा हो या फिर कोई मंदिर ही क्यों न हो। उसी प्रकार दक्षिण भारत के सबसे प्राचीन और और प्रसिद्ध मंदिरों में से एक एक हजार स्तंभ वाले मंदिर का भी इतिहास कुछ इसी तरह का रहा है। ये मंदिर तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद से करीब 150 किलोमीटर दूर हनमकोंडा कस्बे में बना हुआ है। स्थानीय लोग इस मंदिर को रुद्रेश्वर महादेव मंदिर या फिर त्रिकुटल्यम भी कहते हैं। नमस्कार, Live Knowledge में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Ajay Chauhan. तो सन 1190 ईस्वी तक इस संपूर्ण क्षेत्र पर काकतीय वंश का दबदबा हुआ करता था, लेकिन जैसे ही सन 1190 ईस्वी में काकतीय वंश टूटकर बिखरा, उसकी शक्तियां भी कमजोर हो गई, क्योंकि उस बिखराव के बाद इस वंश ने यहाँ अपने अलग-अलग राज्य कायम कर लिए थे। जाहिर है ऐसे में उनकी शक्तियां भी कम हो गई और उसी बात का फायदा उठाकर इस संपूर्ण दक्कन क्षेत्र पर विदेशी आक्रमणकारियों के आक्रमणों का दौर शुरू हो गया और 14वीं शताब्दी के आते आते यहाँ के अधिकांश भाग पर मुहम्मद बिन तुगलक का अधिकार हो गया। उसके बाद तुगलक वंश के आक्रमणकारियों ने इस मंदिर का जो हाल किया उसी को हम आज भी देख रहे हैं। दरअसल तुगलक वंश के शासकों के द्वारा यहाँ के अन्य कई छोटे बड़े मंदिरों की तरह ही इस मंदिर पर भी भीषण प्रहार किया गया और इसे अपवित्र करके उसमें से कीमती आभूषण और रत्न जवाहरात आदि लूटने के बाद इसकी मुख्य संरचना को ढहाने का भी कार्य किया गया। लेकिन जब इस मजबूत संरचना को ढहाने के काम में तुगलक वंश के पसीने छूटने लगे तो उन लोगों ने इसके स्तंभों पर तमाम मूर्तियों को जो खंडित करना शुरू कर दिया और जितना हो सकता था उन लोगों ने यहाँ तांडव मचाया। इतिहासकारों का कहना है कि अगर हम उन उभरी हुई नक्काशियों को आज देख पाते तो वर्तमान में दुनिया का ये एकमात्र ऐसा मंदिर होता जिसके आगे सातों अजूबे एक साथ फैल हो जाते। लेकिन आज भी यहाँ जो नक्काशियाँ देखने को मिल रही हैं वे भी उन सातों अजूबों से बढ़कर ही है। तो अगर आप लोग भी इस मंदिर को नज़दीक से देखना चाहते हैं तो बता दूं कि 1000 स्तंभों वाला ये मंदिर तेलंगाना राज्य में हनमकोंडा वारंगल राजमार्ग से लगे हुए हनमकोंडा कस्बे की एक पहाड़ी के ढलान पर बना हुआ है और सड़क मार्ग से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है, इसलिए यहाँ जाने में कोई भी परेशानी नहीं होती। तो अगर ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में अपने विचार हमें जरूर बताएं और जाने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर भी करते जाएं। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद पास ही में बने बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।